दुनिया के 10 sabse khatarnak railway track. दोस्तों, आप सभी ने ट्रेन में सफ़र तो ज़रूर किया होगा। ब्रिजों और सुरंगों से गुजरती हुई ट्रेन का सफ़र का तो कुछ मज़ा ही और है। लेकिन क्या आपको पता है दुनिया में कुछ ऐसे भी रेलवे ट्रैक हैं जिनकी बनावट इतनी खतरनाक है, वहाँ से गुजरते ही आपके मन में एक बार मौत का ख्याल तो ज़रूर आएगा। इनमें से कोई एयरपोर्ट के रनवे से गुजरता है, कोई भरे बाज़ार से, और कोई समुद्र के ऊपर से। चलिए दोस्तों, आपको ले चलते हैं ऐसे ही दुनिया के दस sabse khatarnak railway track के सफ़र पर। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइए, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Number one, the death railway track, Thailand. 415 kilometre लंबा ये रेलवे ट्रैक डेथ रेलवे के नाम से भी जाना जाता है। थाईलैंड के शहर को बर्मा के शहर रंगून से जोड़ते इस रेलवे ट्रैक को उन्नीस सौ सैंतालीस में बंद कर दिया गया था और इसका कारण जानकर किसी की भी दिल की धड़कन बढ़ जाएगी। जी हाँ दोस्तों, इस रेलवे ट्रैक को बनाते समय लगभग एक लाख से भी ज़्यादा कर्मचारियों की मौत हो गई। इस दर्दनाक घटना के बाद भी इस रेलवे ट्रैक को 10 साल बाद उन्नीस सौ सत्तावन में फिर से खोल दिया गया। Number two, Devil's Nose train, Ecuador. Ecuador के एलाओसी और जिम्बाब्वे के बीच एंडीज पर्वतमाला पर बना ये 12 किलोमीटर लंबा रेलवे ट्रैक आपको डर से कांपने पर मजबूर कर देगा। 1902 में बना ये रेलवे ट्रैक इंजीनियर का बेमिसाल नमूना है। इसे बनाते समय पहाड़ से गिरकर सैकड़ों मजदूरों की मौत हो गई, इसलिए इसे डेविल्स नोज यानी शैतान की नाक कहा जाता है। इसकी ऊंचाई समुद्र तट से 9000 फीट तक पहुंच जाती है। अब आप खुद ही अंदाजा लगा लीजिए इसमें सफर करते समय कितना डर लगता होगा। Number three, Cumbres and Toltec scenic railway road, New Mexico. America का ये न्यू मैक्सिको रोड बहुत पुराना है। ये अमेरिका की सबसे ऊंची रेलवे लाइन है जो रॉकी पर्वतमाला से होकर गुजरती है। अधिक ऊंचाई होने की वजह से ट्रैक पर कोयले और स्टीम के इंजन चलते हैं। केवल 80 किलोमीटर लंबा ये railway track Chama, New Mexico, Antonito, Colorado को जोड़ता है। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि ये खतरनाक रेलवे ट्रैक 9 महीने में तैयार हो गया था। इसकी सबसे ऊंची ऊंचाई जमीन से करीब 150 मीटर सैन जॉन माउंटेन पर है। मानो या ना मानो, जब ट्रेन यहाँ से गुजरती है तो मुसाफिर अपना दिल थाम लेते हैं। Number four, train to the clouds, Argentina. Argentina में बना ये रेलवे ट्रैक सबसे खतरनाक में से एक है। 1948 में बनकर तैयार हुए इस रेलवे ट्रैक को बनने में लगभग 27 साल का समय लगा। जमीन से लगभग 4020 मीटर ऊंचाई पर इस रेलवे ट्रैक को ट्रेन ऑफ क्लाउड्स भी कहा जाता है। 21 सुरंगों, 13 पुलों से गुजरते हुए एंडीज पर्वतमाला की गोद में बसा ये ट्रैक उत्तर पश्चिमी और अर्जेंटीना से चिली की सीमा तक की सैर कराता है। रेलवे ट्रैक की इतनी ज़्यादा ऊंचाई होने पर इसकी रोज जांच कराई जाती है।
Number five, White Pass and Yukon road, Alaska, USA. कभी सोवियत यूनियन का हिस्सा रहे अलास्का में बना ये ट्रैक करीब 180 किलोमीटर लंबा है। इसे व्हाइट पास ट्रैक के नाम अलास्का की ऊंचाई चोटी व्हाइट पास के नाम से भी जाना जाता है। ये ट्रैक कनाडा और अमेरिका की अटूट दोस्ती की भी निशानी माना जाता है। ट्रेन का रास्ता पहाड़ और गहरी खाई से लगा हुआ है, जहां का नज़ारा किसी को भी डराने के लिए काफी है। लेकिन सुकून की बात ये है दोस्तों, यहाँ पर आज दिन तक कोई हादसा नहीं हुआ और इसलिए ट्रैक दुनिया भर के चाहने वालों को अपनी ओर आकर्षित करता है। Number six, Georgetown Loop rail road, USA. America के कोलोराडो में बना ये रेल मार्ग तीन फीट नैरो गेज का है। इसके पुलों और तीखे मोड़ों पर ट्रेन बहुत ही धीरे और सावधानी से गुजरती है। दो पहाड़ियों पर बना ये रेलवे ट्रैक उन्नीस सौ सतासी में तैयार हुआ, लेकिन कुछ हादसों के कारण इसे उन्नीस सौ उनतालीस में बंद कर दिया गया था। इसके बाद सेक्शन में कुछ बदलाव के बाद उन्नीस सौ चौरासी में इसे दोबारा खोला गया। ये रूट कितना खतरनाक है इसका अंदाजा इसी बात से लगा सकते हैं कि रूट तो केवल सात सेवन पॉइंट टू किलोमीटर का है, लेकिन 640 फुट की ऊंची चढ़ाई के बाद गहराई का नज़ारा बहुत ही डरावना होता है और सफ़र करने में ट्रेन को 45 मिनट का समय लग जाता है। Number seven, Rameswaram railway track, Chennai. दक्षिण भारत का ये रेल मार्ग समुद्र के ऊपर से होकर गुजरता हुआ तमिलनाडु के रामेश्वरम के पंबन द्वीप से जोड़ता है, इसलिए इसे पंबन ब्रिज भी कहा जाता है। इस पुल की लंबाई तकरीबन दो किलोमीटर है और इसका निर्माण कार्य अगस्त 1911 में शुरू किया गया था और 24 फरवरी 1914 में बनकर ये तैयार हो गया था और ये भारत का दूसरा सबसे लंबा पुल है। हर रोज तूफान आने वाले तेज हवाओं के बीच चलते रेल का ये सफर कितना रोमांचक और खतरनाक होता है, इसका अंदाजा लगाने के लिए एक बार यहाँ आना तो बनता है यारो। एट एसो मिनामी रूट जापान दुनिया के सबसे खतरनाक डरावने रेलवे ट्रैक में से एक है। रेलवे लाइन का एक हिस्सा ऊंचे लोहे के एक संकरे और दोनों तरफ से खुले पुल से होकर गुजरता है। ड्राइवर की एक गलती आपको मौत की तरफ ले जाने के लिए काफी है। खतरा सिर्फ यहीं नहीं खत्म होता है। ट्रेन का रूट माउंट एसो से होकर गुजरता है, जो जापान की सबसे सक्रिय ज्वालामुखी का घर है। यहाँ ज्वालामुखी का एक विस्फोट ट्रेन और यात्री का अंतिम सफर तय कर सकता है। Number nine, Maeklong railway market track, Thailand. क्या दोस्तों आपने भरे बाजार से ट्रेन गुजरते हुए देखा है? नहीं ना। थाईलैंड के मैकलोंग मार्केट से एक रेलवे लाइन बिछाई गई है। यहाँ दिन में दो बार शाम चार बजे और छह बजे ट्रेन गुजरती है। क्या आपको पता है लोग इसकी पटरी पर दुकान भी लगाते हैं। जब यहाँ से ट्रेन गुजरती है तो लोग अपनी दुकान से सामान हटा लेते हैं और बाद में फिर से अपनी दुकान का सामान लगा लेते हैं। ट्रेन और लोगों के बीच की दूरी केवल एक फीट होती है।
Number ten, Napier Gisborne railway New Zealand. इस रेलवे ट्रैक की सबसे अनोखी बात यह है कि यह गिस्बोर्न के एयरपोर्ट के मुख्य रनवे से होकर गुजरता है और ट्रेनों के बने इस रनवे की पटरी से गुजरने से पहले एयर ट्रैफिक कंट्रोल रूम से पहले इजाजत लेनी होती है। इस ट्रैक का निर्माण उन्नीस सौ बहत्तर और उन्नीस सौ इक्यासी में इसे पूरा कर लिया गया था। वीडियो में आप देख सकते हैं कि ट्रेन हवाई अड्डे से होकर गुजरती है। भगवान भोलेनाथ आप सब पे अपनी कृपा बनाए रखें और आपकी हर एक मनोकामना पूरी हो। वीडियो कैसी लगी दोस्तों कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए।